Hello everyone, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बाल बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से कैसे आप बढ़ा सकते हो, ईजी तरीके से और बहुत ही इंस्टेंट तरीके से वो बताऊंगी। तो प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी ना उनमें नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगे। और ये रेमेडी बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली है, तो अभी तक जिन्होंने ट्राई नहीं किया वो ट्राई कर लीजिए। तो आपके बाल इसी तरीके से लंबे, सिल्की और घने हो जाएंगे। अगर आपकी चोटी बहुत ही पतली बनती है तो इसी तरीके से आपकी चोटी बना कर रहेगी और आपके बाल भी काले और थिक हो जाएंगे। ये रेमेडी बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है और इसको आपने ट्राई कर लिया तो आपको ना कोई भी ऐसी केमिकल वाली चीज़ें लगाने की ज़रूरत नीड होगी नहीं। आप घर की ही चीज़ों से बहुत ही आसान तरीके से अपनी चोटी इसी तरीके से मोटी और लंबी बना सकते हो। बहुत ही ईजी तरीके से इसको लड़के भी लगा सकते हैं और लड़कियां भी लगा सकती हैं। अगर आपके बाल सामने से जा रहे हैं तब भी आप इसको ट्राई कर सकते हो। तो ये इस तरीके से मैंने चाय पत्ती ले ली है। चाय पत्ती सभी लोग जानते हैं कि हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छी होती है और ये ना इस टाइम में तो ज़्यादा ही फेमस भी हो रही है हमारे बालों के लिए, क्योंकि क्या होता है ना, अगर आप अपने चाय पत्ती से अपने बालों को वॉश करते हो या अपने चाय पत्ती यूज़ करते हो अपने बालों के लिए तो आपके बाल काले भी होते हैं, घने भी होते हैं, साथ साथ में जिनकी ग्रोथ रुक जाती है ना उनकी ग्रोथ भी स्टार्ट हो जाती है अगर आप चाय पत्ती का सही तरीके से यूज़ करते हो तो। तो मैंने तो बहुत इसको ट्राई किया है बहुत बार और मेरे बालों की ग्रोथ अच्छी भी है। तो आपको अगर बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ अपनी बढ़ानी हो और अच्छी करनी हो ना तो आप इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हो। तो इस तरीके से ना मैंने सबसे पहले चाय पत्ती ले ली है। तो चाय पत्ती का ना मैं पहले इसको ना एक ग्लास में डालकर उबाल कर और फिर इसमें थोड़ा सा नारियल का तेल डालकर मैंने पहले इसको बना लिया था। बट मैं आपको बता देती हूँ आपको किस तरीके से बनाना है। तो आपको एक ग्लास के लगभग चाय पत्ती, एक ग्लास के लगभग पानी ले लेना है नॉर्मल, उसमें आपको दो चम्मच के लगभग चाय पत्ती ऐड करनी है और फिर आपको ना अच्छी तरीके से उबालने के बाद गैस को फ्लेम बंद करने के बाद इसको ठंडा करने के बाद इसमें नारियल का तेल ऐड कर देना है। तो ये रेमेडी मैंने पहले बना ली थी, तो आप ये देख सकते हो इस तरीके से ये पानी आप अपने बालों पे ट्राई कर सकते हो, बट इससे आपके बाल ना सिल्की नहीं होंगे। तो सिल्की कैसे आप कर सकते हो वो भी मैं आपको बताऊंगी और कैसे आप अपनी बालों की ग्रोथ स्पीड से बढ़ा सकते हो। इसको यूज़ करोगे तो आपकी बालों की ग्रोथ होने लगेगी, बट स्पीड से आप कैसे करवा सकते हो वो बताऊंगी। तो इसके लिए आपको प्याज चाहिए। प्याज आपको पता है कि हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है और प्याज में ऐसे विटामिन प्रेजेंट होते हैं, प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं, जिससे आप अगर बालों में ट्राई करते हो ना तो आपके जो स्काल्प में बालों की प्रॉब्लम है ना वो प्रॉब्लम प्रॉब्लम हर तरीके की प्रॉब्लम को सॉल्यूशन आप प्याज से ही कर सकते हो। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको चाय पत्ती का पानी ले लेना है, उसमें फिर आपको प्याज ऐड करना है। तो चाय पत्ती के पानी में मैंने चाय पत्ती ऐड की थी दो चम्मच के लगभग, एक चम्मच के लगभग नारियल का तेल और फिर उसमें किया था एक गिलास के लगभग नॉर्मल पानी, उसको अच्छी तरीके से पका लिया था। ठंडा होने के बाद इस तरीके से मैं इसमें प्याज ऐड कर रही हूँ। आप चाहो तो नॉर्मली प्याज को पहले डाल सकते हो पकाते टाइम, बट लास्ट में डालोगे ना तो ये तेल जैसा सीरम होता है ना उस तरीके से काम करेगा आपके बालों में। तो इस तरीके से चाय पत्ती का पानी तो आपको ले ही लेना है। तो अब मैं ना ये प्याज जो मैंने लिया है ना उसको काट लूँगी। तो प्याज को आपको पूरे को कट नहीं करना है, आपको केवल आधे प्याज को ही कट करना है। तो इसका जो छिलका ऊपर से निकाल लेंगे, प्याज रेड वाला प्याज लेना आपको इस चीज़ का ध्यान रखना, क्योंकि मार्केट में दो टाइप के प्याज अवेलेबल होते हैं। एक तो हमारा रेड वाला प्याज ये जो मैंने लिया है, और एक होता है वाइट वाला प्याज जो बिल्कुल भी कड़वा नहीं होता है, बट ये जो लाल वाला प्याज होता है ना वो कड़वा भी होता है और इसको काटते टाइम आंसू भी आते हैं। तो दो टाइप के प्याज राजस्थान में अवेलेबल हो जाते हैं। तो मैं आपको उसी लिए बता रही हूँ, उसके लिए बता रही हूँ कि आपको बालों के लिए तो लाल प्याज ही यूज़ करना है, इस तरीके का प्याज ही यूज़ करना है।
तो अब इसको ना बिल्कुल बारीक बारीक काट लेना है। आपको इसके मोटे स्लाइसेस नहीं काटने हैं, केवल बारीक बारीक स्लाइसेस ही काटने हैं। और प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोस होंगी ना उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। और ये रेमेडी बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है, तो आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, रिज़ल्ट ये बहुत ही अच्छे देती है। तो इस तरीके से मैंने प्याज भी कट कर लिया, यहाँ पे देख सकते हो। और अब इसमें पानी मैं ऐड कर दूँगी। तो पानी बिल्कुल ठंडा हो जाना चाहिए, चाय पत्ती वाला पानी। उसके बाद आपको प्याज ऐड करना है। तो इस तरीके से जिसको चाय पत्ती का पानी नहीं भी बनाना आता है ना, तो मैंने पहले बहुत सारी वीडियोज़ डाली हैं, आप उनको देख कर बना सकते हो। तो प्याज डालकर आपको गैस का फ्लेम कर देना है और ऑन, और इसको ना सात से आठ मिनट के लिए पका लेना है बिल्कुल हाई फ्लेम पे। बस इस चीज़ का ध्यान रखना है, बीच बीच में मिक्स करते रहना है आपको। तो आप इसको ढककर पकाओगे तो बहुत ही अच्छी बात है। तो आपको इसको ढककर पका लेना है। इसका जो रस होगा ना बहुत ही आपके बालों के लिए अच्छा होगा। सीरम बोल सकते हो, रस भी बोल सकते हो, पानी भी बोल सकते हो आप चाय पत्ती का। तो इस तरीके से प्याज डल जाते हैं ना, प्याज तो आपको पता है कि आपके बालों को ग्रोथ भी देते हैं और साथ साथ में अगर आपके बाल बहुत ही पतले हैं तो आपके बालों को मोटा भी करते हैं। और आप बाल अगर आपको बहुत ही लंबे बढ़ाने हैं स्पीड से, आपको महीने भर में ही दो से चार इंच बढ़ाने होना है बाल, तो आप इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हो। तो आप अगर कटवाते भी रहोगे ना तब भी आपके बाल स्पीड से ही बढ़ेंगे। तो इस तरीके से पानी का कलर आप देख सकते हो खुद ब खुद चेंज हो चुका है। पहले तो थोड़ा थोड़ा आप देख सकते हो लाइट रेड कलर था, बट इस तरीके से अभी बिल्कुल डार्क रेड कलर हो चुका है। तो ये तेल जो बन के तैयार हो जाता है ना, वो आप देख सकते हो इस तरीके से। तो इसको पकाएंगे अच्छी तरीके से ताकि जो भी कस है ना प्याज का वो भी इसमें निकल सके पानी में। तो इस तरीके से मैं अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिया, आप ये देख सकते हो। तो पानी को अच्छी तरीके से उकालते रहेंगे। ये रेमेडी बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है, मैं आपको बता रही हूँ। आपको एक बार ट्राई ज़रूर करना ही चाहिए इसको, क्योंकि बालों के लिए बहुत अच्छा सीरम बनता है। इसको आपको हफ्ते में दो बार ट्राई करना है। आप चाहो तो इसको स्टोर करके रख सकते हो, बट आपको चाय पत्ती का पानी बना के स्टोर करना है। प्याज का रस आपको स्टोर नहीं करना है, क्योंकि आपको प्याज में पहले ही पता है स्मेल आती है। आप बालों में लगाते हो ना तो वो स्मेल तो आएगी, बट अगर आप वॉश कर लोगे तब बिल्कुल नहीं आएगी। बट अगर आपको रखना है तो आप प्याज का तेल रख सकते हो, बट ये सीरम है तो आपको रखना तो इसको दो तीन दिन ही आप रख सकते हो, ज़्यादा दिन नहीं रख सकते हो। तो इस तरीके से ना मैंने अच्छे तरीके से इसको ढककर पका लिया था। तो ये पक्के तैयार हो चुका है, आप ये देख सकते हो। इसका कलर बिल्कुल ट्रांसफ़र हो चुका है। प्याज जो है ना वो बिल्कुल इस तरीके से अपना कस छोड़ दिया है प्याज ने। तो ये रेमेडी बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है। ठंडी करके रेमेडी को आपको बालों में लगा लेना है, बिल्कुल इसको ठंडी कर लेना है, चिल्ड कर लेना है, तब आपको लगाना है। क्योंकि अगर आप गर्म कोई भी चीज़ लगाते हो ना बालों में तो बाल झड़ा स्पीड से झड़वा देती है। अगर आपके बाल बढ़ भी रहे ना तो उसको भी रोक देती है स्पीड से ग्रोथ को। तो इसी चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो पानी है ना बिल्कुल ठंडा हो जाना चाहिए, उसके बाद ही आपको इसको यूज़ करना है, अप्लाई करना है अपने बालों में। हेयर ग्रोथ आप खुद ब खुद देखिएगा बहुत ही अच्छी हो जाएगी, डबल स्पीड से हो जाने लगेगी। अगर आपके डैंड्रफ की प्रॉब्लम है वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाने वाली है। और अगर आपके बालों में ज़्यादा खुजली होती है तो वो प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ये स्काल्प को साफ़ करने में मदद करेगा।
तो ये अच्छी तरीके से ना पक चुका है, आप ये देख सकते हो। तो मैंने ना अब इसको छान लिया है। मैं गरम गरम को ही छान रही हूँ क्योंकि मुझे आपको दिखाना है, बट इसको ठंडा करके आपको यूज़ करना है। तो अब इसमें ना आप तो, तो गरम गरम में इसमें कॉटन बॉल डाल सकते हो ताकि अच्छी तरीके से कॉटन के अंदर ये जा सके और फिर आप सीरम अच्छी तरीके से अपने बालों में अप्लाई कर सको, या बाद में ठंडा होने के बाद इसको ट्राई कर सकते हो। कोई भी आप बॉटल में ले सकते हो, फिर आप इस अपने बालों में स्प्रे कर सकते हो। नॉर्मली बालों में भी लगाना है आपको नीचे तक जहाँ तक आपकी ग्रोथ है, और साथ साथ में आपको स्काल्प में तो लगाना ही है स्काल्प से, क्योंकि हमारे बाल बढ़ते हैं। अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो ये काले भी करने में मदद करेगा अगर आपने इसको सही तरीके से रेगुलर ट्राई किया तो। ये नहीं आप दो बार ट्राई कर रहे हो तीसरी बार भूल रहे हो, नहीं, आपको हफ्ते में तो इसको दो बार लगाना ही है। आपको बालों को भी हफ्ते में दो बार धुलना है। तो कलर देख सकते हो कितना रेड हो चुका है, ये बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट देता है। इस तरीके से देख सकते हो मैंने कॉटन को जो डाला था ना, कॉटन भी डिप होते ही इस तरीके से कलर इसका आ चुका है। चाय पत्ती आपको कोई भी क्वालिटी की ले सकते हो, ये ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने लिए वही आपको लेनी है। नॉर्मली कोई भी क्वालिटी की होनी चाहिए, बस इस चीज़ का ध्यान रखना है वो चाय पत्ती होनी चाहिए। तो ये देख सकते हो सीरम इस तरीके से आपको बालों में लगा लेना है, बहुत ही अच्छी और बहुत ही रियल ग्रोथ करेगा आपके बालों की। और इसमें कोई भी केमिकल चीज़ तो अवेलेबल है ही नहीं जो आपके बालों को ख़राब करेगी। अगर आप ये सीरम यूज़ करते हो ना तो आपसे अगर तेल नहीं भी लगाते हो ना बालों में तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इसमें पहले आपने तेल ऐड कर रखा है। दो बार हफ्ते में लगाओगे तो ग्रोथ अपने आप ही बढ़ने लगेगी। बस बालों को आपको सुलझा कर रखना है, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.